तो कैसे हो यारों, क्या हालचाल, स्वागत है सबका एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं Dhokha movie के स्टोरी को एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो देखो यार, इस मूवी में एक टेररिस्ट है जिसके ऊपर तेरह खूनों का इल्जाम है। वो एक दिन पुलिस के कस्टडी से भाग जाता है और एक फ्लैट में जाकर के घुस जाता है जहां पर एक औरत रहती है सांची नाम की। उसके माथे पर बंदूक रख के बोलता है कि मेरे फ्रेंड को छोड़ दो नहीं तो इसको गोली मार दूंगा। और घर के अंदर वो जो औरत रहती है सांची, वो उसको सीड्यूस करने लगती है, फिजिकली उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करती है और उसको अपनी स्टोरी सुनाने लगती है। वो बोलती है कि मेरा जो पति है उसका अफेयर चल रहा है, वो हमको पागल करना चाहता है, हमको दवाइयाँ खिलाता है जिससे कि हमारा दिमाग ठीक से काम ना करे, हम पागल हो जाएं। और सब लोग उसी के बातों पर विश्वास करते हैं, कोई भी हम पर विश्वास नहीं करता है। और दूसरी साइड नीचे उसका पति आगे रहता है, पुलिस आगे रहती है। पुलिस को उसका पति बता रहा होता है कि उसकी वाइफ को इल्यूजनल डिसऑर्डर है, जिसका मतलब ये है कि वो सच और गलत का अंतर नहीं कर सकती है। मतलब उसके कहने का मतलब वो ये है कि वो कुछ इमेजिनरी सा उसके दिमाग में चल रहा होता है, उसको रियलिटी मान लेती है, जो कि रियलिटी से बिल्कुल अलग रहता है। R Madhvan पुलिस को बोलता है कि मुझे अंदर जाने दो, अगर उसको सही समय पर दवाइयाँ नहीं दी गई तो हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, हमारे लिए भी आपके लिए भी। और इवन जो टेररिस्ट अंदर है वो भी काफ़ी ज़्यादा रिस्क में है, क्योंकि वो जो औरत है ना अंदर बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, उसका मेंटल स्थिति जो होता है ना वो सही नहीं है। जिसके बाद वो जो पुलिस रहता है वो कॉल करके बोलता है टेररिस्ट को कि उसको दवाइयाँ खिला दो नहीं तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, लेकिन वो उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता है। और वो जो अंदर में भाई वो चिपके जा रही है, जो औरत सांची उससे चिपके जा रही है, उसको सीड्यूस करने की कोशिश कर रही है। एंड फाइनली उसका जो ट्राई कर रही होती है वो सक्सेसफुल भी हो जाती है। और जो टेररिस्ट रहता है गुल, वो भी उसकी तरह थोड़ा बहुत अट्रैक्ट होने लगता है, उसके साथ हल्का फुल्का मतलब ऐसे फिजिकली थोड़ा बहुत अट्रैक्ट होने लगता है। सांची बोलती है कि मैं अपने पति के साथ नहीं रहना चाहती हूँ, हम दोनों साथ में भाग जाएंगे, एक साथ रहेंगे, गांव में जा करके रहेंगे। और वो उसको बेवकूफ़ बना करके नीचे लेकर के आ जाती है। वो भी गधा कहीं का खाली बंदूक उसके माथे पर रख करके ले जाता है और बोलता है कि चलो आ, हम लोग को गाड़ी दो, हम लोग जाएंगे अब। तो वो लोग इतना कर ही रहा था, जैसे ही नीचे आता है उस सांची जो रहती है वो चिल्ला चिल्ला करके सबको बता देती है कि इसकी बंदूक खाली है। इसके बाद जैसे ही पुलिस उसके तरफ एम करती है, वो पास में पड़ा हुआ एक कांच उठाता है और उसके गर्दन पर रख करके वापस उसको रूम में लेकर के चला जाता है। छत पर वापस फ्लैट में जाने के बाद उसको याद आता है कि नीचे जाने से पहले उसने धोखे से चाय में मिला करके उसकी दवाई दे दी थी और इसी वजह से वो ऐसा रिएक्ट कर रही थी। थोड़ी देर बाद उसका जो कंडीशन रहता है वो नॉर्मल होता है और पहले की तरह वो फिर से उसके साथ होने लगती है। इस बार गुल पुलिस से 50 लाख रुपए और एक गाड़ी की डिमांड करता है और R Madhvan किसी भी तरह से इधर उधर से मांग वांग करके 50 लाख रुपए लेकर के आ जाता है। लेकिन पैसे लाने जाने से पहले उसने पुलिस वाले को बताया था कि उसकी वाइफ का किसी के साथ अफेयर चल रहा है। अब देखो ये वाला पॉइंट याद रखना, आगे चल करके काम आएगा। तो देखो ऐसा कुछ हो रहा होता है, पैसा लेकर के आता है, उसके बाद वो पैसा लेकर के ऊपर जाता है और ऊपर रूम में से चार पाँच गोलियाँ चलने की आवाज़ आती है। जब पुलिस अंदर जाती है तो देखती है कि जो वो औरत है वो R Madhvan के गोद में पड़ी हुई है, उसको गोली लगी हुई है, वो मर चुकी है। और जो टेररिस्ट है गुल, वो वहाँ पर पड़ा हुआ है, वो भी बोल रहा है कि मैंने गोली नहीं चलाई है, मैंने गोली नहीं चलाई है। पुलिस उसको पकड़ करके जेल ले जाती है। कोर्ट में माधवन बोलता है कि ये जो टेररिस्ट है वो मेरी वाइफ से प्यार करने लगा था और मेरी वाइफ उसको धोखा दे रही थी, उसको बेवकूफ़ बना रही थी ताकि वो उसके जाल से उसके पास से बच करके बाहर जा सके। लेकिन इसी बीच उसको सच में प्यार हो गया था और जब वो पैसे लेकर के जाता है तो वो उसके साथ वापस जाने के लिए रेडी हो जाती है, जिसके बाद जो टेररिस्ट रहता है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और गुस्से में उसकी वाइफ को शूट कर देता है। वहीं पर जो टेररिस्ट रहता है उसका कहना है कि R Madhvan नीचे से पैसे लेकर के आता है और एक दवाई की डिब्बिया ला करके टेबल पर रख देता है और बोलता है कि बस ये दवाई की डिब्बिया यहाँ तक लाने के लिए मैं ही आया था, उसके बाद तुमको जो करना है करो, इसको ले जाना है ले जाओ, मारना है मारना मार दो, जो मन सो करो, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। और इसी बात को लेकर के उसका उसके साथ बहस हो जाता है उसकी वाइफ के साथ, और उसकी वाइफ बोलती है कि तुम इसको शूट कर दो, गुल को बोलती है कि शूट कर दो, और गुल उसकी तरफ ऐसे बंदूक तान देता है और इसी बीच R Madhvan और उसके बीच में फाइट शुरू हो जाती है और गोली गलती से सांची को लग जाती है, यानी कि R Madhvan की वाइफ को लग जाती है। अब देखो इस पर जो कोर्ट रहती है वो डिसीजन देती है कि R Madhvan सही है और वो जो गुल है उसने ही मर्डर किया हुआ है और उसको फांसी नहीं दी जाती है, उसको मेंटल असाइलम भेज दिया जाता है क्योंकि उसकी मेंटल स्थिति सही नहीं थी और R Madhvan अपना घर चला जाता है, उसको छोड़ दिया जाता है। अब देखो यार, आपको लग रहा हो कि स्टोरी खत्म हो गई, लेकिन स्टोरी में अभी एक ट्विस्ट आना और भी बाकी है। लेकिन मैंने आपको बताया हुआ था कि सांची का अफेयर चल रहा था, तो वो अफेयर किसी और के साथ नहीं, उस पुलिस वाले के साथ चल रहा था और वो उसको ब्लैकमेल कर रही थी कि तुम मेरे साथ यूके में शिफ्ट हो जाओ, ये पुलिस वाली जॉब छोड़ दो, अपनी बीवी बच्चों को छोड़ दो, जिसके लिए वो रेडी नहीं था। तो वो क्या करता है कि गुल को बोलता है कि मैं तुमको फांसी से बचा सकता हूँ। वो उसको वहाँ से भागने में मदद करता है और बोलता है कि मेरी बंदूक लेकर के जाओ और तुम उसको मार दो, सांची को मार दो, इसके बदले में हम तुमको पागल प्रूफ कर देंगे और तुमको फांसी नहीं दी जाएगी, एटलीस्ट तुम जिंदा रहोगे, भले ही मेंटल असाइलम में रहोगे, जिससे कि वो एग्री कर जाता है और ऐसा वैसा होता है। लेकिन भाई टेररिस्ट साहब हो जाता है टूर लव, जिसके बाद पूरी कहानी बदल जाती है। तो ऐसा कुछ होता है, मैंने आपको स्टोरी बता दी है। जब गुल को मेंटल असाइलम ले जाया जा रहा था तो वो सांची से बात कर रहा था, उसके बगल में सांची बैठी हुई थी और उससे बातें कर रहा था। वो बोलता है कि किया मैंने एक भी खून नहीं है और मेरे ऊपर चौदह चौदह खूनों का इल्ज़ाम लगा दिया गया है, और ऐसा करते हुए दिखाया गया है। और नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि वहाँ पर कोई नहीं बैठा हुआ है, अपने आप में ही बड़बड़ा रहा था वो। इसका मतलब ये है कि उसको भी इल्यूजन डिसऑर्डर है। तो अब इस बात के पॉसिबिलिटीज़ क्या है कि उसने जो कुछ भी कहानी सुनाई है, जो कुछ भी स्टोरी हम लोगों ने सुनी हुई है कि वो घर में जाता है और उसके साथ रिलेशन बनता है, वो भागने की कोशिश करता है, वो दोनों एक साथ जा रहे थे, ये सब कुछ सही है, इस बात की क्या गारंटी है? क्योंकि भाई उसको भी इल्यूजन डिसऑर्डर है, वो भी जो उसको अच्छा लगता है उसको सच मान लेता है। तो भाई अब देखो मतलब पूरी कहानी घूम फिर कर वहीं आ गई है कि मतलब भाई सच क्या है किसी को नहीं पता है। तो बस यही था स्टोरी। <laughs> आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना, एक्सप्लेनेशन मेरा कैसा लगा वो भी कमेंट करके बताना। इसका रिव्यू मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के देख सकते हैं। मिलते हैं जल्दी कोनो वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।